उदयपुरवाटी विधायक गुढ़ा के समर्थन में उतरी राजपूत करणी सेना, कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन कर राष्ट्रपति के नाम सौंपा ज्ञापन। राजस्थान विधानसभा में सोमवार को उदयपुरवाटी विधायक राजेंद्र गुढ़ा के साथ हुई धक्का मुक्की से नाराज राजपूत करणी सेना के लोगों ने मंगलवार को धौलपुर जिले में प्रदर्शन किया। विधायक के समर्थन में राजपूत करणी सेना के लोगों ने कलेक्ट्रेट पर पहुंचकर सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। राष्ट्रीय राजपूत करणी सेना के बैनर तले कलेक्ट्रेट पर पहुंचे समाज के लोगों ने बताया कि सोमवार को उदयपुरवाटी विधायक राजेंद्र गुढ़ा ने विधानसभा में महिला उत्पीड़न और राज्य की लचर कानून व्यवस्था को लेकर सवाल उठाए थे, जो भारतीय संविधान में अपने विचारों को प्रकट करने के लिए दृढ़ लोकतंत्र की परिभाषा में आता है। विधायक द्वारा सवाल उठाए जाने से नाराज सत्ता पक्ष के कुछ विधायकों ने उनके साथ अमानवीय व्यवहार करते हुए मारपीट तक कर दी। विधायक राजेंद्र गुढ़ा के साथ अमानवीय व्यवहार करने का आरोप लगाते हुए राष्ट्रीय करणी सेना के लोगों ने राज्यपाल से उन्हें वापस सम्मान सहित मंत्री पद दिलाने की मांग की है। इसके साथ ही समाज के लोगों ने मंत्री शांति धारीवाल और महेश जोशी को पद से बर्खास्त करने की मांग की है। राजपूत समाज के लोगों ने चेतावनी दी है कि अगर उनकी मांगें नहीं मानी जाती हैं तो आने वाले विधानसभा और लोकसभा चुनाव में congress के खिलाफ वोट की चोट दी जाएगी। राष्ट्रपति को भेजे गए मांग पत्र में समाज के लोगों ने कहा कि अगर उनकी मांगें नहीं मानी जाती हैं तो आने वाले लोकसभा चुनावों में पूरे देश भर में congress के खिलाफ अभियान चलाया जाएगा। उदयपुरवाटी विधायक राजेंद्र गुढ़ा के समर्थन में कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन के दौरान भारी संख्या में पुलिस बल तैनात रहा।
कल राजस्थान विधानसभा के अंदर जो हमारे नेता, समाज के नेता हैं राजेंद्र सिंह गुढ़ा, उनके साथ में जो अमानवीय व्यवहार किया गया, एक विधायक के साथ में, एक मंत्री के साथ में व्यवहार किया गया कि उसके साथ मारपीट की गई, उसके साथ अभद्र व्यवहार किया गया, उसका धौलपुर समाज, राजपूत समाज उसका पूर्ण विरोध करता है, पूरा राजस्थान विरोध करता है, पूरा भारतवर्ष विरोध करता है। गहलोत जी को कहना चाहते हैं कि अगर आप हमारे समाज के लोगों के साथ ऐसे अन्य व्यवहार करवाएंगे तो पूरा समाज आपको आगे आगामी चुनावों में इसका विरोध करेगा और आपको जड़ से उखाड़ देगा। आज हमारे समाज के लोग जिला कलेक्ट्रेट पर इकट्ठे हुए और उन्होंने कलेक्टर साहब के माध्यम से ज्ञापन दिया गया और उसमें मांग रखी गई कि अगर गुढ़ा साहब को जिस प्रकार से उनकी बेइज्जती की गई है, उनका सम्मान किया गया है, वो ऐसा दोबारा किसी विधायक के साथ ना किया जाए।
संपूर्ण धौलपुर जिले की राजपूत समाज आज जो विभिन्न संगठनों के करणी सेना, जिला राजपूत सभा, सभी क्षत्रिय सभा, सारे लोग इकट्ठा होकर के जो कल विधानसभा में राजेंद्र गुढ़ा के विरोध में जो विधानसभा में कुछ विधायकों ने उनके साथ मारपीट की और वो अपने विधानसभा क्षेत्र की आवाज़ उठाना चाह रहे थे। एक संविधान के तहत एक चुनिंदा विधायक जो विधानसभा पहुंचा हुआ है वो अपनी बात नहीं रख सकता, तो इससे ज़्यादा इस संविधान की धज्जियां क्या उड़ेंगी। और उनकी विधानसभा क्षेत्र के अंदर एक बच्ची के साथ गला का रेत कर उसकी हत्या कर दी गई, उस पर वो बोलना को चाह रहे थे और उनके पास लाल डायरी थी, लाल डायरी को वो उजागर करना चाह रहे थे।